नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में पिनेकल बुक से SSC MTS के प्रीवियस एग्जाम के क्वेश्चन करने वाले हैं जो Polity का होने वाले। इससे पहले मैंने हिस्ट्री और भूगोल का दे दिया हुआ है, आप लोग जाके प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा। और ये जो है एसएससी के प्रीवियस एग्जाम के पूछे गए सारे प्रश्न होने वाले हैं जो आपके आने वाले हैं एग्जाम GD, MTS, CGL, CHSL और साथ में रेलवे के एग्जाम, सभी में बहुत काम आने वाला है। क्योंकि जीएस तो जीएस होता है, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, सभी में एक ही प्रकार का प्रश्न पूछा जाता है, बस थोड़ा सा घुमा घुमा कर पूछा जाता है। इसलिए वीडियो महत्वपूर्ण होने वाला है। ये Polity आप खत्म कर लीजिएगा और जिनका भी बचा हुआ है हिस्ट्री या ज्योग्राफी वो जाके प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा। इसके बाद जो आएगा Polity खत्म करने के बाद कल जो वीडियो आएगा वह इकोनॉमिक्स का होने वाला है। उसके बाद खत्म करने के बाद फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी वो भी खत्म हो जाएगा। और लास्ट में जो है विविध के प्रश्न, जिसमें जो लोक नृत्य, आर्ट एंड कल्चर के जितने भी प्रश्न हैं वो सारे कवर हो जाएगा एक ही वीडियो में। तो जो लोग ना है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए भारतीय संविधान सभा और संविधान स्रोत के देखेंगे प्रश्न। 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को भारतीय संविधान सभा के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? सच्चिदानंद सिन्हा द्वारा किया गया था। वह विषय जो भारतीय संविधान की समवर्ती सूची के अंतर्गत नहीं है, सार्वजनिक स्वास्थ्य जो है यह समवर्ती सूची में नहीं है। प्रांतों में द्वैध शासन की डायआर्की के उन्मूलन की संस्तुति डैश द्वारा किया गया था, 1935 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा किया गया था। भारत के संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति और न्यायपालिका की स्वतंत्रता को लिया गया है, अमेरिका के संविधान से लिया गया है। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज अपनाया गया था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। स्वतंत्र भारत के पहले रक्षा मंत्री कौन थे? बलदेव सिंह थे। वह पहला क्षेत्र जो स्वतंत्रता के बाद भारत का अंग बना था, दादरा और नगर हवेली भारत का अंग बना था। 1773 के विनियमन अधिनियम के दोषों को दूर करने के लिए ब्रिटिश संसद द्वारा पारित किया गया था, जो ईस्ट इंडिया कंपनी अधिनियम सत्रह सौ चौरासी से भी जाना जाता है, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी जाना जाता है। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों को सूची लिया गया है, अमेरिका के संविधान से मौलिक अधिकार लिया गया और मौलिक कर्तव्य जो यूएसएसआर के संविधान से लिया गया है। दूसरे प्रशासनिक आयोग का वह प्रतिवेदन जिसमें भारत में नागरिक केंद्रित प्रशासन की पहचान सुशासन की बाधाओं के रूप में किया गया है, बारहवां प्रतिवेदन। भारतीय संविधान में निहित शक्तियों का सिद्धांत लिया गया है, कनाडाई संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के सिद्धांत लिए गए हैं, फ्रांस के संविधान से लिया गया है। भारत के संविधान में सर्वाधिक मत के आधार पर चुनाव में जीत का फैसला लिया गया है, ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व लिए गए हैं, आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में विधायक में विधायिका में अध्यक्ष पद उनकी भूमिका लिया गया है, ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में एक अर्ध संघात्मक सरकार का स्वरूप लिया गया है, कनाडा के संविधान से लिया गया है। वह देश जहां से जनहित याचिका की अवधारणा उत्पन्न हुआ, अमेरिका से उत्पन्न हुआ।
वह देश जहां से न्यायिक समीक्षा प्रणाली का उद्भव हुआ था यूएसए से हुआ था। संकल्पना का उद्भव सर्वप्रथम हुआ था ब्रिटेन से संकल्पना का उद्भव हुआ था। भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा को अपनाया गया इंग्लैंड से अपनाया गया है। भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियों का विचार लिया गया है कनाडा के संविधान से अवशिष्ट शक्ति के विचार लिया गया है। स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? भीमराव अंबेडकर थे। भारतीय संविधान का नागरिकत्व पर आधारित प्रेरित है यूके के संविधान से नागरिकत्व जो है धारा प्रेरित है। संविधान सभा की मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर जो है मसौदा समिति के अध्यक्ष थे। राज्य नीति निर्देशक सिद्धांतों के विचार को भारतीय संविधान ने अपनाया था आयरलैंड के संविधान से अपनाया था। वह देश जहां संवैधानिक शक्तियों का वितरण केंद्र और राज्य दोनों के बीच किया गया है भारत में किया गया है। भारतीय संविधान सभा ने संविधान को अंगीकार किया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकार किया गया था और लागू जो है 26 जनवरी 1950 को किया गया था। भारत के संविधान की विशेषता नहीं है, एकात्मक प्रणाली जो है ये संविधान की विशेषता नहीं है। संविधान सभा गठित हुआ था 1946 में इसका गठन किया गया था। सच्चिदानंद सिन्हा के स्थान पर भारत की संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे बनाया गया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। किस देश का संविधान दुनिया का सबसे छोटा संविधान है? संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे छोटा संविधान है। भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। वह अधिनियम या शासन दस्तावेज जिसने इसको प्रतिस्थापित किया भारत सरकार अधिनियम 1935 को प्रतिस्थापित किया। भारतीय संविधान में रूल ऑफ लॉ यानी कानून के नियम की अवधारणा लिया गया है इंग्लैंड के संविधान से। 1950 में भारतीय संविधान द्वारा देश को शासित करने वाले मौलिक दस्तावेज के रूप में प्रतिस्थापित किया गया था। भारत सरकार अधिनियम 1935 को प्रतिस्थापित किया गया था। वह राष्ट्र जिसके संविधान से प्रेरित होकर भारत ने अपने संविधान में नीति निर्देशक सिद्धांत लिया था आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की अवधारणा को लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा को अपनाया गया है यूनाइटेड किंगडम के संविधान से अपनाया गया है। भारत सरकार द्वारा की संसदीय प्रणाली अपनाया गया है यूनाइटेड किंगडम के संविधान से अपनाया गया है। भारत का राष्ट्रीय प्रतीक अपनाया गया था 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। सरकार का संघीय रूप अपनाया गया था कनाडा के संविधान से अपनाया गया था। भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियों का विचार प्रेरित है कनाडा के संविधान से प्रेरित है। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य लिए गए यूएसएसआर के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में याचिकाएं और द्विसदनीय पद्धति प्रेरित है यूनाइटेड किंगडम से संविधान से प्रेरित है। भारतीय संविधान में सरकार का संसदीय स्वरूप प्रेरित है यूनाइटेड किंगडम के संविधान से प्रेरित है। भारत के संविधान में व्यापार की स्वतंत्रता की अवधारणा लिया गया है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान लिखने वाली संविधान सभा में सदस्य थे दो सौ छियानवे सदस्य थे। भारतीय संविधान के अनुसार इंडिया को किस रूप में भी जाना जाता है? भारत के रूप में जाना जाता है।
सत्य कथन है, उन्नीस सौ बावन में पहली लोकसभा का गठन किया गया था। भारतीय संविधान के निर्माण के दौरान उन्नीस सौ छियालीस में संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार के रूप में बी एन राव को नियुक्त किया गया था। भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का सिद्धांत लिया गया, फ्रांस के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान की प्रारूप समिति में थे सात सदस्य थे। संविधान की प्रारूप समिति की अध्यक्षता किया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किया था। प्रांतीय संविधान समिति के नेतृत्व किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। भारतीय संविधान के निर्माताओं ने स्वतंत्रता, समता और बंधुता का सिद्धांत लिया है, फ्रांसीसी संविधान से लिया है। भारतीय संविधान में वित्तीय आपातकाल के प्रावधान को लिया गया है, संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। संविधान सभा ने भारत के संविधान को अंगीकार किया है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकार किया था। भारतीय संविधान का जनक किसे कहा जाता है? भीमराव अंबेडकर को कहा जाता है। राज्य सूची का भाग है, पुलिस जो है राज्य सूची का भाग होता है। भारतीय संविधान में आठवीं अनुसूची संबंधित है, भाषा से संबंधित है। राज्यसभा में स्थायी स्थानों का आवंटन संबंधित है, चौथी अनुसूची में जो है राज्यसभा के सीटों का आवंटन दिया गया है। दल बदल संबंधी प्रावधान दिया गया है, दसवीं अनुसूची में दिया गया है। वह भाषा जो संविधान की आठवीं अनुसूची का हिस्सा नहीं है, फारसी जो है यह संविधान की भाषा का हिस्सा नहीं है। संघ सूची में शामिल विषय है बंदरगाह है। समवर्ती सूची में शामिल विषय कौन है? मजदूर संघ जो है समवर्ती सूची में आता है। मूल भारतीय संविधान में डैश भाग और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, बाईस भाग और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो राज्य सरकार को अध्यादेश लाने का अधिकार प्रदान करता है, अनुच्छेद दो सौ तेरह करता है। आधिकारिक भाषाओं की सूची को भारतीय संविधान में रखा गया है, आठवीं अनुसूची के अंतर्गत रखा गया है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें राष्ट्रपति शासन का उल्लेख है, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में है। वह संविधान संशोधन अधिनियम जिसके द्वारा अनुच्छेद इक्कीस ए को एक मौलिक अधिकार के रूप में भारतीय संविधान में शामिल किया गया, छियासीवें संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो के तहत शामिल किया गया। भारत के संविधान का वह अनुच्छेद जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया निर्धारण करता है, अनुच्छेद एक सौ चौबीस के तहत हटाने की प्रक्रिया है। भारत के संविधान के दूसरी अनुसूची के भाग ई में किस अधिकारी ने वेतन प्रलब्धि का उल्लेख किया है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा के वेतन प्रलब्धियों का उल्लेख है। भारतीय संविधान के वह अनुसूची जिसमें राज्य और उसके क्षेत्रों का निर्देश किया गया है, प्रथम अनुसूची में किया गया है। वह विषय जो भारत के संविधान की संघ सूची के तहत है, रेलवे जो है संघ सूची में है। वह अनुच्छेद जिसके तहत संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता सुनिश्चित किया गया है, अनुच्छेद उन्नीस में प्रेस की स्वतंत्रता का उल्लेख है। भारत के संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें यह प्रावधान किया गया है कि प्रत्येक भारतीय राज्य में एक राज्यपाल होगा, अनुच्छेद एक सौ तिरपन में कहा गया है। भारत के संविधान का वह अनुच्छेद जिसके तहत राष्ट्रपति द्वारा एंग्लो समुदाय के सदस्यों को लोकसभा में नामित किया जा सकता है, तीन सौ इकतीस के तहत नामित किया जाता है। भारत के संविधान का वह अनुच्छेद जो भारत में एक नए राज्य के गठन के लिए निर्देश देता है, अनुच्छेद तीन के तहत दिया जाता है। जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा दिया गया था, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के तहत दिया गया था। भारतीय संविधान भारत को घोषित करता है और राज्यों के यूनियन घोषित करता है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो भारत के राष्ट्रपति को राष्ट्रीय आपातकाल घोषित करने की सत्ता प्रदान करता है, अनुच्छेद तीन सौ बावन में करता है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो अपने नागरिकों को धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार देता है, अनुच्छेद पच्चीस के तहत मिलता है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें शोषण के विरुद्ध मौलिक अधिकार का प्रावधान है, अनुच्छेद तेईस चौबीस जो है शोषण के विरुद्ध अधिकार से संबंधित है। भारत के संविधान में अनुसूची कितना है? टोटल बारह अनुसूची है। संसद के पास भारत के संविधान के प्रावधानों में संशोधन करने की शक्ति है। संविधान का वह अनुच्छेद जो संसद को यह शक्ति प्रदान करता है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत भारतीय संविधान में संशोधन का उल्लेख किया गया है। भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए के तहत उल्लेख किया गया है मौलिक यानी कि मूलभूत कर्तव्यों का उल्लेख जो है यानी मौलिक कर्तव्य का उल्लेख अनुच्छेद इक्यावन ए के तहत किया गया है। किसी भी परिसंकटमय नियोजन में काम करने के लिए चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को निषेध भारतीय संविधान में वर्णित है। अनुच्छेद चौबीस में जो है चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को किसी खतरनाक काम में नहीं लगाया जा सकता है। जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक भारतीय संविधान में अनुच्छेद की संख्या कितना है? चार सौ पैंसठ है। देखिए दो हज़ार उन्नीस के तक बताना था, लेकिन जो इसमें जो है अभी तक पाँच सौ से भी ज़्यादा अनुच्छेद हो चुका है, जो है दो हज़ार चौबीस तक बात किया जाए। लेकिन अगर मूल अनुच्छेद में पूछा जाए तो टोटल तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद ही आपको क्लिक करना है। जब भारतीय संविधान को अपनाया गया तब इसमें कितनी अनुसूचियाँ था? आठ अनुसूची था। भारत के संविधान में अब आरंभ के समय अनुच्छेद कितना था? तीन सौ पंचानवे था। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल है बाईस भाषाएं शामिल है। भारत के संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें कहा गया है कि भारत के क्षेत्र में सभी प्राधिकरण नागरिक और न्यायिक न्यायिक सर्वोच्च न्यायालय के सहायक के रूप में कार्य करेंगे, अनुच्छेद एक सौ चौवालीस में कहा गया है। भारत के संविधान का वह अनुच्छेद जिसके तहत राष्ट्रपति अध्यादेश को लागू करते हैं, अनुच्छेद एक सौ तेईस के तहत लागू करते हैं। वह अनुच्छेद जिसके तहत भारतीय प्रशासनिक सेवा और भारतीय पुलिस सेवा को संसद द्वारा बनाई गई सेवाओं के अंतर्गत माना जाता है, अनुच्छेद तीन सौ बारह के तहत माना जाता है। भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकसठ के अनुसार डैश के कार्यकाल के दौरान उनके खिलाफ अदालत में कोई आपराधिक कार्रवाई नहीं शुरू किया जा सकता है। राज्यपाल या राष्ट्रपति दोनों के खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं किया जा सकता है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसके प्रावधानों के अंतर्गत भारत रत्न पुरस्कार का प्रयोग प्राप्तकर्ता के नाम के साथ उपसर्ग या प्रत्यय के रूप में नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद अठारह वन के तहत उपाधियों का अंत दिया गया है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो अल्पसंख्यकों को शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना और प्रबंधन करने का अधिकार देता है, अनुच्छेद तीस के तहत देता है। भारतीय संविधान में बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस एक में दिया गया है। भारतीय संविधान में अनुसूची है, बारह अनुसूची है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें अस्पृश्यता उन्मूलन के विषय में उल्लेख किया गया है, अनुच्छेद सत्रह के तहत अस्पृश्यता का अंत है।
भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी के लिए एक स्वतंत्र पद प्रदान करता है, अनुच्छेद 148 में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का नियुक्ति का उल्लेख किया गया है। वह अनुच्छेद जो भारत के जम्मू कश्मीर राज्य से संबंधित है, अनुच्छेद 370 है जो समाप्त कर दिया गया। भारतीय संविधान के वह सूची जिसके अंतर्गत खेल का विषय आता है, राज्य सूची में आता है। संविधान के अनुच्छेद 274 के अनुसार कराधान के प्रभावित करने वाले विधेयकों के लिए पूर्व अनुमति आवश्यक होता है, राष्ट्रपति की अनुमति आवश्यक होता है। भारतीय संविधान का वह अनुसूची जिसमें पंचायती राज संस्थाओं के बारे में उल्लेख है, ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज और जो है बारहवीं अनुसूची में जो है नगर पालिकाओं का उल्लेख किया गया है। वह राज्य जहाँ के आदिवासी क्षेत्रों पर भारतीय संविधान की छठी अनुसूची लागू होता है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम में छठी अनुसूची लागू होता है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो जीवन की रक्षा और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की गारंटी देता है, अनुच्छेद 21 में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का उल्लेख है। वह अनुच्छेद जिसके तहत भारत के प्रत्येक नागरिक को स्वास्थ्य का अधिकार दिया है, अनुच्छेद 21 के तहत दिया गया है। जनवरी 2019 तक की स्थिति के अनुसार संविधान की वह सूची जिसमें कृषि को एक विषय के रूप में शामिल किया गया है, राज्य सूची को शामिल किया गया है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसके तहत किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है, अनुच्छेद 356 के तहत लागू किया जाता है। समवर्ती सूची में शामिल विषय क्या है? जनसंख्या नियंत्रण है। भारत के संविधान में मूलतः थे तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। भारतीय संविधान की वह अनुसूची जो नगर पालिकाओं से संबंधित है, बारहवीं अनुसूची शामिल है। वह अनुच्छेद जिसके तहत भारतीय संविधान में यह निर्दिष्ट किया गया है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा घोषित विधि भारतीय राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी होगा, अनुच्छेद 141 के तहत कहा गया है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो वित्त आयोग के गठन को मंजूरी देता है, अनुच्छेद 280 के तहत देता है। भारत के संविधान की वह अनुसूची जिसमें विभिन्न संवैधानिक पदाधिकारी द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप दिया गया, तीसरी अनुसूची में दिया गया है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसके अनुसार मंत्री सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होगा, अनुच्छेद 75 के तहत होगा। अब चलिए भारतीय संविधान के भाग जिसमें प्रस्तावना, नागरिकता, मौलिक अधिकार, मूल कर्तव्य, राज्य का नीति निर्देशक तत्व और पंचायती व्यवस्था से सारे देखते हैं क्वेश्चन। भारत को एक सेकुलर राज्य के रूप में वर्णित करता है, प्रस्तावना वर्णित करता है। भारतीय संविधान में एकल नागरिकता की अवधारणा प्रेरित है, इंग्लैंड से प्रेरित है। आर्थिक असमान समानता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता एक भ्रम है, यह कथन है जीडीएच कोल का कथन है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित न्याय को स्वीकारा गया है, राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक न्याय के रूप में स्वीकारा गया है। अगस्त 1925 में केंद्रीय विधानसभा का अध्यक्ष कौन थे? विट्ठल भाई पटेल थे। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय का उल्लेख है, इनमें शामिल है सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय शामिल है। भारत के संविधान में मौलिक अधिकारों के अनुसार छुआछूत की समाप्ति है, समता का अधिकार है। भारत में कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार है। भारत के संविधान में मौलिक अधिकारों के अनुसार बंधुआ मजदूरी पर रोक, शोषण के विरुद्ध अधिकार है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें मौलिक अधिकारों का वर्णन है, अनुच्छेद 12 से 35 जिसमें मौलिक अधिकार का उल्लेख है। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार के रूप में सूचीबद्ध नहीं किया गया है, मुफ्त कानूनी सहायता को सूचीबद्ध नहीं किया गया है।
भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य के रूप में सूचीबद्ध नहीं है। यातायात नियमों का पालन करना इसमें जो है मौलिक कर्तव्य में शामिल नहीं है। वह रिट जो तब जारी किया जाए जब न्यायालय को पता चलता है कि जो व्यक्ति पदासीन है परंतु उस पद के लिए पात्र नहीं, अधिकार प्रेक्षा यानी कु वारंटो जारी किया जाता है। भारतीय संविधान के अनुसार न्यायालय में परिवर्तनीय है, मूल अधिकार परिवर्तनीय है। भारतीय संविधान के राज्य के नीति निर्देशक तत्व में शामिल नहीं किया गया है। सूचना का अधिकार को शामिल नहीं किया गया है। संविधान की वह अनुसूची जिसमें भारत के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को सूचीबद्ध किया गया है, पहली अनुसूची में सूचीबद्ध किया गया है। राज्य का अनिवार्य कार्य नहीं है। मनोरंजन की व्यवस्था करना यह राज्य का कार्य नहीं है। संविधान का वह भाग जिसमें अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना वर्णित किया गया है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत में वर्णित किया गया है। भारतीय संविधान की वह अनुसूची जो भारत की भाषाओं से संबंधित है, आठवीं अनुसूची भाषा से संबंधित है। भारतीय संविधान की दूसरी अनुसूची का संबंध महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के वेतन से संबंधित है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसके अंतर्गत जिला योजना समिति का गठन होता है, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड जी जेड डी के तहत होता है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसके तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया है, अनुच्छेद ग्यारह के तहत किया गया है। वह राज्य जिसमें पंचायती प्रणाली विद्यमान है, अरुणाचल प्रदेश में पंचायती प्रणाली विद्यमान है। भारत में ब्लॉक स्तर पर बनी पंचायत समिति है, प्रशासनिक प्राधिकरण होता है। भारत के संविधान का वह अनुच्छेद जो समान नागरिक संहिता से संबंधित है, अनुच्छेद चौवालीस संबंधित है। वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर में किस संशोधन ने संपत्ति को खरीदने, रखने और बेचने के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में समाप्त कर दिया? चौवालीसवें संशोधन द्वारा समाप्त कर दिया गया। संपूर्ण भारत के भूभाग में मुक्त रूप से आवागमन करने का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत शामिल है? अनुच्छेद उन्नीस के तहत शामिल है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो सभी नागरिकों के लिए सामान्य और मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करता है, अनुच्छेद उनचालीस ए के तहत दिया गया है। लोकसभा में नामित सदस्यों की अधिकतम संख्या कितना होता है? दो होता है। ग्राम पंचायत के निर्वाचित प्रतिनिधियों का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष होता है। भारत में लोकतंत्र का तीसरा स्तर क्या कहा जाता है? स्थानीय शासन कहा जाता है। भारतीय संविधान का वह अनुभाग जिसको भारतीय संविधान की अंतरात्मा के रूप में भी जाना जाता है, मौलिक अधिकार को जाना जाता है। उपभोक्ता संरक्षण से संबंधित नहीं है। समानता का अधिकार जो है यह उपभोक्ता अधिकार से संबंधित नहीं है। भारत जीवन के अधिकार यानी कि राइट टू लाइफ अनुच्छेद इक्कीस के भाग के रूप में मान्यता देता है, पानी के अधिकार को देता है। किसी गिरफ्तार व्यक्ति के मौलिक अधिकारों पर संविधान के अनुच्छेद बाईस और आपराधिक कानून के संबंध में सही कथन नहीं है। पुलिस हिरासत में दिए गए बयानों को आरोपी के खिलाफ सबूत के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, ये कथन गलत है। नागरिकों के मूल अधिकार भारतीय संविधान में सम्मिलित किया गया है, भाग तीन में सम्मिलित किया गया है। भारतीय संविधान का वह भाग जिसमें चुनावों पर अनुच्छेद है। भाग जो है पंद्रह जो है चुनावों से संबंधित दिया गया है। हमारी प्रस्तावना में वह सब जिसका अर्थ ऐसा आचरण करना जैसे कि हम एक ही परिवार के सदस्य, बंधुत्व होता है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में शामिल नहीं है, धर्म जो है शामिल नहीं है। नगर निगम का कार्य नहीं है, कानून और व्यवस्था जो है नगर निगम का कार्य नहीं है। वह अधिकार जो उन्नीस सौ अठहत्तर के एक मौलिक अधिकार नहीं है, संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं रहा। छः से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद इक्कीस ए में दिया गया है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शब्द समता द्वारा यह परिकल्पित है कानून के समक्ष सभी समान है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना संविधान के डैश और आदर्शों को व्यक्त करता है, दर्शन और आदर्शों को व्यक्त करता है। स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दिया गया है, अनुच्छेद उन्नीस में दिया गया है। भारतीय संविधान में धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार का उद्देश्य धर्मनिरपेक्षता के सिद्धांत को बनाए रखना है। मौलिक अधिकारों के एक भाग के रूप में भारतीय संविधान गारंटी देता है, समानता के अधिकार की गारंटी देता है। भारत में जिला सड़कों के रख रखाव किया जाता है, जिला परिषद द्वारा रख रखाव किया जाता है। एक व्यक्ति जो धार्मिक संस्थानों से राज्य को अलग करने की वकालत करता है उसे क्या कहा जाता है? धर्मनिरपेक्षवादी कहा जाता है। संघवाद के संस्थागत तंत्र में राज्य व्यवस्थाएं होता है, दो होता है। पंचायती राज संरचना में स्तर होता है, तीन होता है। प्रत्येक पंचायत जब किसी भी कानून के लागू होने के तुरंत बाद कुछ समय के भंग हो जाए, भंग न हो जाए, अपनी पहली बैठक के लिए नियुक्त तिथि से डैश वर्षों तक जारी रहता है, पाँच वर्ष तक जारी रहता है। भारत के संविधान के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायती ऐसी गठित राज्य नहीं किया जा सकता है जिनकी संख्या डैश से अधिक नहीं है, बीस लाख से अधिक नहीं है। भारत के संविधान का भाग चार स्पष्ट रूप से राज्य से किसके प्रति सुरक्षा देने की आशा नहीं करता है? नौकर पेशी महिलाओं के लिए मातृत्व अवकाश जो है यह जो है सुरक्षा देने की आशा नहीं करता है। भारतीय नागरिकों को मौलिक अधिकार नहीं है, संपत्ति का अधिकार जो है भारतीय नागरिकों को मौलिक अधिकार नहीं है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जारी की गई व्याख्या के अनुसार फोन कॉल यानी कि दोहन टैपिंग संविधान के अनुच्छेद डैश में प्रदान किए गए मौलिक अधिकार का उल्लंघन करता है, अनुच्छेद इक्कीस के तहत उल्लंघन करता है। भारतीय संविधान में जीवन की सुरक्षा और व्यक्तिगत स्वतंत्रता संबंधित है, अनुच्छेद इक्कीस से संबंधित है। वह समिति जिसने मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने की सिफारिश किया था सरदार स्वर्ण सिंह समिति द्वारा किया गया था। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो विभिन्न आधारों पर किसी भी भारतीय नागरिक के साथ भेदभाव से संबंधित है, अनुच्छेद पंद्रह संबंधित है। यदि किसी व्यक्ति को गैर कानूनी रूप से कारावास भेज दिया जाता है तो उसे उपचार प्रदान करता है, बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका के तहत उपचार दिया जाता है। मौलिक अधिकारों से संबंधित नहीं है, संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है, एक विधिक अधिकार है। भारत के संविधान की समवर्ती सूची में उल्लेखित नहीं है, बैंकिंग जो है ये समवर्ती सूची में नहीं है। भारत के संविधान का वह भाग जो नागरिकता से संबंधित है, भाग दो जिसमें नागरिकता का उल्लेख किया गया है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसके तहत अंतर्गत चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी भी कारखाने में कार्य में कार्य में नियोजित नहीं किया जा सकता, अनुच्छेद चौबीस के तहत नियोजित नहीं किया जाएगा।
भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें मौलिक कर्तव्यों के बारे में उल्लेख किया गया, अनुच्छेद इक्यावन ए में किया गया है। वह विशेषण जो संविधान की प्रस्तावना का अंग नहीं है, सहिष्णु जो है संविधान की प्रस्तावना का अंग नहीं है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार की गारंटी देता है, अनुच्छेद 25 में देता है। भारत में संघ बनाना है एक मौलिक अधिकार है। तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के अनुसार पंचायत का कार्यकाल कितना होता है? 5 वर्ष का होता है। भारतीय संविधान का वह भाग जिसमें मौलिक अधिकारों का वर्णन है, भाग 3 में है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें समान नागरिक संहिता यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के स्थापित करने का उल्लेख है, अनुच्छेद 44 में है। भारत के संविधान द्वारा नागरिकता प्रदान किया जाता है, एकल नागरिकता है। राज्य में पंचायत चुनाव कराए जाते हैं, राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा कराया जाता है। नागरिकता अधिनियम पारित किया गया था 1955 में पारित किया गया था। शोषण के विरुद्ध अधिकार है, एक मौलिक अधिकार है। वह मामला जिसके कारण संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत जीवन के अधिकार के भाग के रूप में आजीविका का अधिकार बरकरार किया गया था, ओल्गा टेलिस बनाम बॉम्बे नगर निगम केस मामले में किया गया था। इंदिरा साहनी अन्य बनाम वीओआई मामला संबंधित है, आरक्षण से संबंधित है। भारतीय संविधान के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पंचायतों का गठन एक ऐसे राज्य में नहीं किया जा सकता जिसकी जनसंख्या डैश से अधिक न हो, 20 लाख से अधिक न हो। वह सब जो भारतीय संविधान के 42वें संशोधन द्वारा प्रस्तावना में शामिल किया गया था, अखंडता को शामिल किया गया था। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 भी के अनुसार नगर पालिका का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आवश्यक आयु कितना है? 21 साल हो जाएगा। भारतीय संविधान का वह भाग जिसमें भारत के केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में उल्लेख है, भाग जो है कितना हो जाएगा? ये 8 जो हो जाएगा, इसमें केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में उल्लेख किया गया है। भारत के वह राष्ट्रपति जिनका कार्यकाल सबसे छोटा था, डॉक्टर जाकिर हुसैन का कार्यकाल सबसे छोटा था। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसके तहत भारत के राष्ट्रपति को क्षमा करने का अधिकार है, अनुच्छेद 72 के तहत क्षमादान का उल्लेख है। भारत के संविधान के अनुसार किसी भी न्यायाधीश को एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में स्थानांतरित करने हेतु अधिकार दिया गया है, भारत के राष्ट्रपति को दिया गया है। सबसे कम समय के लिए भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए थे डॉक्टर जाकिर हुसैन ने कार्य किए थे। भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्विरोध चुने गए थे नीलम संजीव रेड्डी जो है निर्विरोध चुने गए थे। संविधान के अनुसार संसद के सदस्यों के वेतन का निर्णय करता है, संसद करता है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें उपराष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया दिया गया है, अनुच्छेद 67 में दिया गया है। अध्यक्षात्मक कार्यपालिका के प्रकार के संदर्भ में असत्य दिया गया है। राष्ट्रपति विधायिका के प्रति जवाबदेह होता है। भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे एस राधाकृष्णन थे। भारत का वह राष्ट्रपति जिन्होंने उपराष्ट्रपति का पदभार नहीं संभाला है, ज्ञानी जैल सिंह ने नहीं संभाला है। भारत के राष्ट्रपति किसकी सलाह पर किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं? भारत के प्रधानमंत्री की सलाह पर करते हैं।
राज्यसभा की शक्ति नहीं है आपातकाल की घोषणा की स्वीकृति देना, यह राज्यसभा की शक्ति नहीं है। वह राज्य जो राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या भेजता है, उत्तर प्रदेश भेजता है। अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है, लोकसभा में लाया जाता है। भारत का राष्ट्रपति लोकसभा में कार्यकाल पूरा करने से पहले भंग कर सकता है, प्रधानमंत्री के सलाह पर कर सकते हैं। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं यह निर्धारण करता है, लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। कभी लोकसभा अध्यक्ष नहीं रहे, चंद्रशेखर जो है लोकसभा के अध्यक्ष नहीं थे। यदि भारत के राष्ट्रपति त्याग पत्र देना चाहते तो वो अपना त्याग पत्र दे सकते हैं, भारत के उपराष्ट्रपति को दे सकते हैं। दसवीं अनुसूची के तहत लोकसभा में के किसी सदस्य का योग्यता से संबंधित मुद्दे पर निर्णय लेता है, अध्यक्ष लेते हैं। भारत के संसद में शामिल है राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा शामिल है। संसद के सदनों को बुलाने की शक्ति है राष्ट्रपति के पास होता है। भारत के संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग के प्रावधानों के बारे में उल्लेख किया गया है, अनुच्छेद इकसठ में महाभियोग का उल्लेख है। पॉपुलर चेंबर कहा जाता है, लोकसभा को कहा जाता है। लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। लोकसभा में कार्य संचालन और आचरण के नियमावली का नियम डैश संसद भवन के समक्ष औपचारिक प्रस्ताव पेश किए जाने से संबंधित नहीं है, इसलिए इस नियम के तहत मामलों पर चर्चा के बाद मतदान नहीं हो सकता है। एक सौ तिरानवे जो है संसद भवन के समक्ष नियम जो है नियम एक सौ तिरानवे के तहत नहीं किया जा सकता है। भारतीय संसद के परिप्रेक्ष्य में शून्यकाल कहते हैं। प्रश्नकाल के तुरंत बाद के समय को शून्यकाल कहा जाता है। संसद में कोई धन विधेयक है या नहीं, इस पर अंतिम निर्णय अध्यक्ष लेते हैं। एक वर्ष में लोकसभा के सामान्यतः आयोजित किया जाता है, तीन सत्र आयोजन किया जाता है। स्वतंत्रता के बाद भारत का पहले उप प्रधानमंत्री कौन हुए थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल हुए थे। भारतीय संविधान में अवशिष्ट मामलों पर कानून बनाने का अधिकार सौंपा दिया गया, केंद्र सरकार को सौंप दिया गया। राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होते हैं, भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं। भारत के राष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए संसद द्वारा पारित किया जाता है, महाभियोग प्रस्ताव पारित किया जाता है। विधायी शक्तियों के विभाजन के अनुसार भारत सरकार के प्राथमिक जिम्मेदारियों में से एक रक्षा बलों को बनाए रखना। राज्यसभा के बारे में सही कथन है, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य राज्यसभा के सदस्यों को चुनाव करते हैं। लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में एक तिहाई सीटें आरक्षित है, महिलाओं के लिए आरक्षित है। राज्यसभा का अध्यक्ष होते हैं उपराष्ट्रपति होते हैं। लोकसभा की पहली महिला स्पीकर थी मीरा कुमार थी। भारतीय संविधान के अनुसार नए राज्यों को स्वीकृति अथवा निर्माण की सत्ता संसद के अनुच्छेद दो तीन के तहत है। राष्ट्रपति के चुनाव से उत्पन्न सभी संदेहों और विवादों की जांच करने और निर्णय लेने का अधिकार प्राप्त है, सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट को प्राप्त है। लोकसभा में किसी विशेष दिन पर चर्चा के लिए स्वीकृत मौखिक उत्तरों के लिए तारांकित प्रश्न की अधिकतम संख्या कितना होता है? बीस प्रश्न होता है। उपराष्ट्रपति को लिखित रूप से संबोधित करते हुए अपने पद से त्याग पत्र देते हैं, राष्ट्रपति देते हैं। उत्तर प्रदेश से राज्यसभा में नियुक्त किए जाए इकतीस सदस्य नियुक्त किए जाते हैं। भारतीय संघ के प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों को भारत के संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर के तहत राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जा सकता है। राष्ट्रपति किसी राज्य के डैश से एक रिपोर्ट प्राप्त होने पर अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत आपातकाल की घोषणा करते हैं। राज्यपाल से प्राप्त रिपोर्ट के आधार पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। राष्ट्रपति द्वारा प्रत्येक पाँच वर्ष के समाप्त पर गठन किया जाता है, वित्त आयोग का गठन किया जाता है। संसद के प्रत्येक सदन को बुलाने का अधिकार राष्ट्रपति के पास होता है। जब तक नई संसद संपूर्ण वर्ष के लिए बजट पारित नहीं करती तब तक सरकार को प्रशासनिक खर्चे पूरे करने की अनुमति प्राप्त होता है। गणना के आधार पर मतदान के वोट ऑन अकाउंट के आधार पर होता है। प्रथम लोकसभा के उपाध्यक्ष कौन थे? एम अनंतशयनम अयंगर थे। भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। दो बार देश के उपराष्ट्रपति बनने वाले नेता कौन थे? सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इस पर विपक्ष के नेता का अंतिम निर्णय होगा। यह कथन सही है नहीं या नहीं? लोकसभा के बारे में सही नहीं है। राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किया गया था, तीन बार किया गया था। प्रथम लोकसभा का गठन हुआ था उन्नीस सौ बावन में हुआ था। अध्यादेश प्रख्यापित करने का अधिकार है राष्ट्रपति को होता है। भारत के संविधान का वह अनुच्छेद जो राष्ट्रपति के चुनाव की प्रणाली से संबंधित है, अनुच्छेद पचपन है। संसद और राज्य के विधानसभा के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें राष्ट्रपति के चुनाव के बारे में उल्लेख किया गया है, अनुच्छेद चौवन में किया गया है। वह प्रधानमंत्री जिनका कार्यकाल तेरह दिनों का था, अटल बिहारी वाजपेयी का कार्यकाल तेरह दिनों का था। भारतीय संसद के उच्च सदन को क्या कहा जाता है? राज्यसभा कहा जाता है। मृत्यु, त्यागपत्र, महाभियोग द्वारा हटाए जाने या अन्य कारणों से रिक्त होने पर राष्ट्रपति का पद संभालता है, राज्यसभा के सभापति संभालते हैं। प्रत्येक संसदीय बैठक का पहला घंटा होता है प्रश्नकाल का होता है। भारत में राष्ट्राध्यक्ष और सर्वोच्च औपचारिक अधिकारी होते हैं, राष्ट्रपति होता है। भारत में कानून बनाने का अंतिम अधिकार होता है संसद के पास होता है। लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव होने पर इस्तीफा देना पड़ता है, मंत्री परिषद को देना पड़ता है। डैश की स्वीकृति प्राप्त होने के बाद संसद द्वारा पारित कोई भी अधिनियम कानून बनाता है, राष्ट्रपति की स्वीकृति के बाद बन जाता है। भारत के रक्षा बलों के सर्वोच्च कमांडर कौन होते हैं? राष्ट्रपति होते हैं। भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं, संसद का मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेता है। राष्ट्रपति के चुनाव से उत्पन्न सभी संदेह और विवादों की जांच सर्वोच्च न्यायालय करता है। भारतीय संविधान के अनुसार राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? उपराष्ट्रपति को देते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ तेईस के तहत अध्यादेशों को जारी करने की शक्ति राष्ट्रपति के पास होता है। भारतीय संविधान के अनुसार राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय में लोकसभा के नामित सदस्य दो सदस्य होता है। भारत के संविधान के अनुच्छेद सौ तीन के तहत लोकसभा की बैठक शुरू करने के लिए अपेक्षित गणपूर्ति सदन सदस्यों की कुल संख्या का दसवां हिस्सा होना चाहिए। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करते हैं? लोकसभा का अध्यक्ष करते हैं। पहली लोकसभा का पहला सत्र शुरू हुआ था तेरह मई उन्नीस सौ बावन को शुरू हुआ था। लोकसभा में प्रश्नों की स्वीकार्यता का फैसला करते हैं अध्यक्ष करते हैं। संसद के दोनों सदनों और उसकी समिति और सदस्यों की शक्तियाँ, विशेषाधिकार और बचाव के बारे में मुख्य रूप से भारत के संविधान में उल्लेख किया गया है, अनुच्छेद एक सौ पाँच में उल्लेख किया गया है। संसद सदस्य स्थानीय क्षेत्र विकास योजना को पेश किया गया था? दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में पेश किया गया था। संसद कार्यवाही में शून्यकाल के दौरान लॉटरी में उनकी प्राथमिकता के अनुसार प्रतिदिन अनुमति दिया जाता है। बीस मामलों को उठाने की अनुमति दिया जाता है। ऐसे मामले जो व्यवस्था का प्रश्न नहीं है उन्हें लोकसभा के निर्णय नियम डैश के तहत विशेष उल्लेखित के जरिए उठाया जाता है और नियम तीन सौ सतहत्तर के तहत उठाया जाता है। भारत के संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों का आरक्षण का प्रावधान है, अनुच्छेद तीन सौ तीस में है। वह व्यक्ति जिसका भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्यकाल सबसे अधिक रहा था, राजेंद्र प्रसाद का कार्यकाल सबसे अधिक था। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित अनुच्छेद अनुच्छेद चौवन है। भारत में चौदहवें राष्ट्रपति कौन थे? रामनाथ कोविंद थे। भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची के तहत लोकसभा के किसी भी सदस्य की योग्यता से संबंधित किसी भी मुद्दे पर अंतिम निर्णय लिया जाता है। अध्यक्ष लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा लिया जाता है। द्विसदनात्मक विधायिका वाला प्रांत नहीं है, गुजरात नहीं है। भारतीय संविधान के अनुसार राज्य परिषद के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का होता है। वह राज्य जिसमें एक द्विसदनीय विधानमंडल है, बिहार में है। वह राज्य जिसमें द्विसदनात्मक विधानमंडल है, महाराष्ट्र में है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में केंद्र राज्य के संबंधों का उल्लेख किया गया है? भाग जो है ग्यारह में, जो अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस से दो सौ पचपन तक किया गया है। किस भारतीय राज्य के सबसे लंबे समय तक सेवा में रहने वाले राज्यपाल थे? पद्मजा नायडू थे। भारत में राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति करने का अधिकार राष्ट्रपति के पास होता है। विधायक को दो अलग अलग विधानसभाओं, मंडल या सदनों के विभाजित करता है। द्विसदनीय सरकार की प्रणाली के तहत किया जाता है। भारत में राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं। वह राज्य जिसमें द्विसदनीय विधानमंडल है, बिहार में है। विधानसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए? पच्चीस साल होना चाहिए। किसी भारतीय राज्य के राज्यपाल बनने वाले पहली महिला थी सरोजिनी नायडू थी। सर्वोच्च न्यायालय का वह अधिकार क्षेत्र जिसके अंतर्गत दो राज्यों के बीच विवाद होता है, मूल क्षेत्राधिकार के तहत होता है। न्यायालय में निष्पक्ष मुकदमे के लिए भारतीय संविधान तीन अधिकारों की व्यवस्था करता है। इन अधिकारों में से एक नहीं है, भारत में पैदा हुए किसी भी व्यक्ति पर विदेशी कानूनों के तहत सुनवाई नहीं किया जाएगा। वह आदेश जब तक जारी किया जाता है जब न्यायालय को लगता है कि कोई सार्वजनिक पदाधिकारी अपने कानूनी और संवैधानिक दायित्वों का पालन नहीं कर रहा है, तो इसमें किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकार प्रभावित हो रहे हैं, परमादेश यानी कि मैंडेमस जारी किया जाता है। न्यायाधीश पद पर बने रह सकते हैं सेवानिवृत्त होने तक। वह न्यायालय जो किसी अदालत का मुकदमा अपने पास मंगवा सकता है, भारत का सर्वोच्च न्यायालय मंगवा सकता है। भारत के राज्य में जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति उच्च न्यायालय द्वारा किया जाता है, राज्यपाल के परामर्श से किया जाता है। भारत के एक उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को हटाने का पहला प्रस्ताव शुरू हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। उच्चतम न्यायालय के पहले न्यायाधीश जिनके खिलाफ स्वतंत्र भारत में संसद में महाभियोग का प्रस्ताव पेश किया गया था, जस्टिस रामास्वामी के खिलाफ पेश किया गया था। भारत के किसी राज्य उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश थी लीला सेठ थी।
दिल्ली उच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश थी लीला सेठ थी। भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की मृत्यु की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए थे भारत के मुख्य न्यायाधीश कार्य करते हैं। भारत के नियंत्रण में अदालतों का पदानुक्रम शामिल है, जिसमें सर्वोच्च है सर्वोच्च न्यायालय। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में नहीं है, वित्तीय नहीं है। दो राज्यों के बीच के विवाद को भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अपने जिस न्यायाधिकार के अंतर्गत निपटाया जाएगा वह क्या होता है? मूल न्यायाधिकार होता है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति के संदर्भ में न्यायिक समीक्षा का अर्थ क्या होता है? यह संसद द्वारा पारित किसी भी कानून की संवैधानिकता की जांच करता है। किसी एक व्यक्ति को भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त होने के लिए उच्च न्यायालय में कितने वर्षों तक अभ्यास करना होगा? दस वर्षों तक अभ्यास करना होगा। एक औपचारिक दस्तावेज जिसमें केवल भारत के उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सरकार को जारी किए गए न्यायालय को आदेश निहित होता है, रिट या परमादेश में होता है। वह उच्च न्यायालय जिसमें सबसे अधिक बैठकें होता है गुवाहाटी उच्च न्यायालय में होता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने के लिए 108 संसद सदस्यों द्वारा हस्ताक्षरित प्रस्ताव पहली बार लाया गया था, उन्नीस सौ इक्यानवे में लाया गया था। उच्च न्यायालय और उनकी सीटों के संदर्भ में सही ढंग से सुमेलित है। उत्तराखंड नैनीताल में इसका जो है उच्च न्यायालय का उल्लेख है। भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति और न्यायपालिका की स्वतंत्रता का उल्लेख का प्रावधान कहाँ है? अमेरिका के संविधान से लिया गया है। केरल और लक्षद्वीप का उच्च न्यायालय स्थित है एर्नाकुलम में है। अंडमान निकोबार क्षेत्राधिकार आता है कलकत्ता उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। भारत में सबसे बड़ा अपीलीय न्यायालय कौन है? उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट है। भारत के उच्चतम न्यायालय द्वारा किए गए निर्देश बाध्यकारी है। भारत में सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी होता है। स्वतंत्र भारत के पहले मुख्य न्यायमूर्ति थे हीरालाल जे कानिया थे। डैश विशिष्ट आवश्यकताओं और प्रक्रियाओं के लिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा निर्धारित दिशा निर्देश जिनका पालन पुलिस को भी कि, किसी भी व्यक्ति के गिरफ्तार करने, हिरासत में लेने और पूछताछ करने के लिए करना पड़ता है, डी के बसु दिशा निर्देश के तहत करता है। भारत में उच्चतम न्यायालय उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं, राष्ट्रपति करते हैं। डैश को छोड़कर अन्य सभी विशेषताएं जो सबसे आगे वही जीते व्यवस्था की है। विजयी उम्मीदवार को वोटों को बहुमत हासिल होता है। समानुपातिक प्रतिनिधित्व व्यवस्था की विशेषता है हर पार्टी को प्राप्त मत के अनुपात में विधायक में विधायिका में सीटें हासिल होता है। वह देश जो फर्स्ट पास द पोस्ट निर्वाचन प्रणाली का अनुसरण करता है यूनाइटेड किंगडम करता है। भारत में पहले आम चुनाव हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुआ था। सामाजिक अधिकार के अंतर्गत नहीं आता है, मतदान का अधिकार सामाजिक अधिकार के अंतर्गत नहीं आता है। निर्वाचन आयोग का काम नहीं है, चुनावों के लिए उम्मीदवारों का चयन करना ये जो निर्वाचन आयोग का काम नहीं है। मार्च 2019 में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और internet and mobile association of India के ने आम चुनाव 2019 के लिए भारत के निर्वाचन आयोग को पेश किया था, स्वैच्छिक आचार संहिता पेश किया था। भारत के संविधान का वह अनुच्छेद जो चुनाव आयोग को संसद और राज्य विधानसभा के चुनावों को पर्यवेक्षण की शक्ति देता है, अनुच्छेद 324 के तहत देता है। भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन थे।
भारत की पहली महिला मुख्य चुनाव आयुक्त रमा देवी थी। चुनाव आयोग का महत्वपूर्ण कर्तव्य नहीं है स्थानीय चुनाव न करना, ये कर्तव्य नहीं है। चुनाव आयोग का प्रमुख नियुक्त किया जाता है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। भारत के चुनाव के संदर्भ में वीवीपैट का पूर्ण रूप क्या होता है? Voter verified paper audit trail होता है। भारत में स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए उत्तरदायी स्वायत्त निकाय कौन है? निर्वाचन आयोग है। प्रतिनिधियों के चुनाव में समान सहभागिता पाने के लिए जनता अपेक्षा करती है, लोकतंत्र से करती है। भारत के तेईसवें मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया था सुनील अरोड़ा को नियुक्त किया गया था। भारत में लोकसभा चुनाव आयोजित कराता है, निर्वाचन आयोग कराता है। सरकार के कार्यकाल के दौरान उत्पन्न होने वाले रिक्त को भरने के लिए किसी भी राजनीतिक संसदीय विधानसभा क्षेत्र में होने वाले चुनाव को कहा जाता है उपचुनाव कहा जाता है। भारत में चुनाव के लिए आदर्श आचार संहिता लागू करता है, निर्वाचन आयोग करता है। जन प्रतिनिधित्व अधिनियम पारित किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में पारित किया गया था। राजनीतिक दल बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक थे कांशी राम थे। भारत में भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी एक राजनीतिक दल के रूप में स्थापित हुआ था, उन्नीस सौ अस्सी में इसका स्थापना किया गया था। श्रीलंका की संसद में सदस्य होते हैं दो सौ पच्चीस होते हैं। दुनिया की सबसे बड़ी संसद है चीन में है। पाकिस्तान के पहले राष्ट्रपति थे इस्कंदर मिर्जा थे। लोकतंत्र में सत्तारूढ़ दल उत्तरदायी होता है, लोगों के प्रति उत्तरदायी होता है। दो हज़ार उन्नीस के आम चुनाव के दौरान वह राजनीतिक दल जो एनडीए का हिस्सा था लोजपा था। भारत में कम्युनिस्ट पार्टी का गठन हुआ था उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ था। भारतीय संवैधानिक आयोग उन्नीस सौ अट्ठाईस की अध्यक्षता किया था सर जॉन साइमन ने किया था। वह आयोग जिसने सुझाव दिया कि केंद्र सरकार की नौकरियों में अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी का आरक्षण मिलना चाहिए, मंडल आयोग ने सिफारिश किया था। संविधान सभा की पहली बैठक आयोजन किया गया था दिल्ली में किया गया था। संवैधानिक निकाय नहीं है राष्ट्रीय महिला आयोग जो है ये संवैधानिक निकाय नहीं है। बीपी मंडल आयोग का गठन किस वर्ष के पिछड़े वर्ग के कारणों का अध्यक्ष करने के लिए किया गया था? सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए किया गया था। भारत सरकार द्वारा योजना आयोग को स्थापित किया गया था उन्नीस सौ पचास में इसकी स्थापना किया गया था। एक संवैधानिक निकाय नियंत्रक का महालेखा परीक्षक एक संवैधानिक निकाय है। भारत का एक गैर संवैधानिक निकाय राज्य मानव अधिकार आयोग है। केंद्र राज्य के संबंधों से संबंधित है दो सौ पैंतालीस से दो सौ पचपन है। भारत में वित्त आयोग का गठन संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी के तहत किया जाता है, राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित मुद्दों की जांच के लिए केंद्र सरकार ने नियुक्त किया गया था सरकारी आयोग की नियुक्ति किया था। अठारह सौ छियासी के भारतीय नागरिक सेवाओं में सुधार की सिफारिशों करने के लिए नियुक्ति किया गया था एचिसन कमीशन का नियुक्ति किया गया था एचिसन कमीशन। द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष थे बीपी मंडल थे। वह पार्टी जिसने वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर में द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन करने की घोषणा किया था जनता दल ने घोषणा किया था। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसमें हिंद को राजभाषा घोषित किया है अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? एन के सिंह थे। एक संवैधानिक निकाय नहीं है नीति आयोग जो है ये संवैधानिक निकाय नहीं है। नीति आयोग ने योजना आयोग का स्थान लिया एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को लिया। जून दो हज़ार उन्नीस तक स्थिति के अनुसार भारत के पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? एन के सिंह थे।
वह संसदीय समिति जिसमें राज्यसभा का कोई भी सदस्य नहीं होता, प्राकलन समिति में नहीं होता है। भारतीय संविधान के अंतर्गत आपातकाल की घोषणा का अधिकार नहीं होता है, आंतरिक अशांति के आधार पर आपातकाल नहीं लगता है। वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर से सत्तर के बीच आपातकाल के दौरान भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? इंदिरा गांधी थी। भारतीय जनता पार्टी बीजेपी की उत्पत्ति भारतीय जनसंघ में निहित श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा स्थापित किया गया था। वह परिस्थिति जिसमें भारत के स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार का कम किया जाता है, राष्ट्रीय आपातकाल में कम किया जाता है। भारत के संविधान का अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत आपातकाल का प्रावधान जर्मनी के संविधान से लिया गया है। आपातकाल उन्नीस सौ पचहत्तर से सत्तर के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद थे। भारतीय संविधान का डैश का संबंध युद्ध, बाहरी आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह के कारण लगाया जाने वाला आपातकाल से अनुच्छेद तीन सौ बावन लगाया जाता है। भारतीय संविधान की प्राधिकृत हिंदी पाठ के संविधान संशोधन में से किसके द्वारा प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया गया था? अंठावनवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सतासी में किया गया था। एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए बहुमत चाहिए, साधारण बहुमत चाहिए। भारतीय संविधान का सौवां संशोधन प्रदान करता है भारत द्वारा क्षेत्रों को प्राप्त करना और बांग्लादेश में कुछ क्षेत्रों का हस्तांतरण से संबंधित, यानी कि सौवां संविधान संशोधन जो है भारत बांग्लादेश के बीच भूमि सीमा साझा करता है। वह संविधान संशोधन जिसके द्वारा शिक्षा का अधिकार प्रदान किया गया, छियासीवें संशोधन दो हज़ार दो के तहत किया गया है। छियासीवें संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो ने भारत के संविधान में दाखिल किया, अनुच्छेद इक्कीस ए को शामिल किया। वह संशोधन अधिनियम जिसके अंतर्गत पंचायती राज संस्थाएं अस्तित्व में आया, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन से आया। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ बिरानवे भारतीय संविधान में जोड़ा गया, ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ा गया। उन्नीस सौ पचासी में किए गए भारतीय संविधान के बावनवें संशोधन में निम्न सुधार किया गया था, दल बदल विरोधी कानून को शामिल किया गया था। संपत्ति के अधिकार को भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा मौलिक अधिकार के सूची से हटा दिया गया? चौवालीसवें संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के तहत हटा दिया। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया था, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में शामिल किया गया। भारत का वह केंद्र शासित प्रदेश जहां बास्टिल दिवस मनाया जाता है, पुडुचेरी में मनाया जाता है। वह केंद्र शासित प्रदेश जिसको आंशिक राज्य का दर्जा दिया गया है, पुडुचेरी को दिया गया है। भारतीय संविधान में पहला संशोधन किया गया था, वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। शिक्षा का अधिकार अधिनियम नियमित किया गया था, दो हज़ार नौ में अधिनियमित किया गया था। संविधान का वह संशोधन जिसमें मतदान की आयु इक्कीस से घटकर अठारह वर्ष किया गया, इकसठवें संशोधन में किया गया। एक सौ तीनवां संवैधानिक संशोधन संबंधित है आर्थिक आरक्षण से संबंधित, यानी कि ई डब्ल्यू एस के आरक्षण से संबंधित है। संविधान का वह संशोधन जिसने वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जी एस टी लागू किया, एक सौ एकवें संविधान संशोधन दो हज़ार सोलह के तहत लागू किया गया। संविधान के छियासीवें संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो के तहत भारत के संविधान में अनुच्छेद इक्कीस से शामिल किया गया, छह और चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने के लिए। संविधान का वह संशोधन जिसे बोडो, डोगरी, संथाली और मैथिली को मान्यता प्राप्त हुआ, बिरानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार तीन में प्राप्त हुआ।
भारतीय संविधान का वह संशोधन जिसके द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिया गया, उनहत्तरवें संशोधन अधिनियम के तहत दिल्ली को राजधानी का दर्जा दिया गया। उन्नीस सौ पचहत्तर के छत्तीसवें संशोधन के माध्यम से भारतीय गणराज्य में शामिल किए गए सिक्किम को शामिल किया गया। संविधान के प्रथम संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा संविधान में जोड़ा गया, नौवीं अनुसूची जोड़ा गया। उपभोक्ता संरक्षण विधेयक दो हज़ार अठारह ने उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम का स्थान ले लिया, जिसे लागू किया गया था उन्नीस सौ छियासी में लागू किया गया था। मार्च दो हज़ार उन्नीस तक भारतीय संविधान में किए गए हैं एक सौ तीन संशोधन किए गए, लेकिन अभी तक जो है एक सौ पाँच संशोधन हो चुका है। संविधान संशोधन का वह भाग जो संविधान संशोधन से संबंधित है, भाग भी संबंधित है। भारतीय संविधान में पहला संशोधन किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। विश्व व्यापार संगठन का सदस्य नहीं है, ईरान जो है इसका सदस्य नहीं है। तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने भारतीय संविधान में जोड़ा गया था, भाग नौ को जोड़ा गया था। वह संवैधानिक संशोधन अधिनियम जिसमें भारतीय संविधान में अनुच्छेद इक्कीस ए प्रस्तुत किया गया था, छियासीवें संशोधन में किया गया था। संविधान में दल बदल निरोध प्रावधान की शुरुआत बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम से किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान लाया गया वह संवैधानिक संशोधन जिसको भारत का लघु संविधान कहा जाता है, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर को कहा जाता है। चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे ने भारतीय संविधान में जोड़ा भाग नौ ए को जोड़ा। वह संशोधन जिसने मंत्रिपरिषद के आकार को सदन के कुल आकार के पंद्रह प्रतिशत तक सीमित कर दिया, इक्यानवेवां संविधान संशोधन। वह संशोधन जिसने राष्ट्रपति के लिए संवैधानिक संशोधन बिलों पर अपनी सहमति देने अनिवार्य कर दिया, चौबीसवें संशोधन के बाद कर दिया। एक सौ चौबीसवां संशोधन विधेयक दो हज़ार उन्नीस संबंधित है, आर्थिक आरक्षण से संबंधित है। वह संवैधानिक संशोधन अधिनियम तहत संविधान की प्रस्तावना को संशोधित किया गया, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में संशोधन किया गया। भारत का राष्ट्रीय फल आम है। भारत सरकार के प्रतीक में मौर्य वंश से अपनाया गया, अपनाया नहीं गया था, सत्यमेव जयते जो है मुंडकोपनिषद से अपनाया गया। भारत सरकार का वह अधिकारी जो सदस्य न होते भी भारतीय संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार रखता है, भारत का अटॉर्नी जनरल अधिकार रखता है। स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री थे भीमराव अंबेडकर थे। राष्ट्रीय अखंडता परिषद के संदर्भ में सही कथन नहीं दिया गया, यह एक संवैधानिक निकाय, यह कथन जो है गलत दिया गया है। भारतीय संविधान के संसदीय विशेषाधिकार की विशेषता लिया गया ब्रिटेन से लिया गया है। भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की मांगों का अध्ययन करने के लिए उन्नीस सौ अड़तालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा एक समिति का गठन किया गया था। इस समिति के अध्यक्ष कौन थे? एस के धर थे। लोकपाल का विचार लिया गया है, स्वीडन के संविधान से लिया गया है। केंद्र सरकार ने दागी सांसदों और विधायकों के खिलाफ आपराधिक मामलों को तेजी से निपटाने के लिए विशेष अदालतों की स्थापना की योजना बनाया, जिनकी संख्या बारह है। राज्य हर जगह यह शायद ही कोई अंतराल छोड़ता, यह कथन व्याख्या करता है, कल्याणकारी राज्य की धारणा को व्याख्या करता है। सुशासन की विशेषता नहीं है, लाल फीता शाही जो है ये सुशासन की व्यवस्था नहीं है।
विधायिका का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है? कानून बनाना। वर्तमान समय में भारत में कार्यरत क्षेत्रीय परिषद की संख्या कितना है? छः है। संविधान सभा का सदस्य नहीं था महात्मा गांधी जो है संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। भारत की संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था और दिल्ली में हुआ था। संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता किया था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने किया था। वह विचार जो राजनीतिक प्रभुता की संकल्पना से संबंधित है, रूसो संबंधित है। एक अच्छा नागरिक एक अच्छा राज्य बनाता है और बुरा नागरिक बुरा राज्य बनाता है, किसका कथन है? अरस्तु का कथन है। दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन है? श्री मुमा भंडार नायकी है। मार्च 2019 में maintenance of household register bill पारित किया था, मिजोरम ने पारित किया था। लोक अदालतें किसके अधीन बनाया गया है? विधिक सेवा प्राधिकरण के अधिनियम का बनाया गया है। वह मंत्रालय जिसने मध्यान्ह भोजन योजना लागू किया था, मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा लागू किया गया था। सोलहवीं लोकसभा के सबसे अधिक आयु के सदस्य लाल कृष्ण आडवाणी हैं। बांग्लादेश की संसद में अधिकतम सदस्यों की संख्या 350 है। नेपाल देश को बांटा गया है, सात प्रांतों में बांटा गया है। केरल के पहले मुख्यमंत्री थे ई एम एस नंबूदरीपाद थे। सबसे लंबे समय तक बांग्लादेश के प्रधानमंत्री पद पर बने रहने वाले व्यक्ति का नाम शेख हसीना है। मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा डैश के अंतर्गत राज्य बनाए गए। उत्तर पूर्वी क्षेत्र पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर के तहत बनाए गए। वह भारतीय राज्य जिसने सरकारी कर्मचारियों के माता पिता की सुरक्षा के लिए प्रणाम आयोग की शुरुआत किया था, असम राज्य द्वारा शुरू किया गया था। बर्मा स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य बन गया था, वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस में बन गया था। भारत के पहले लोकपाल का एक गैर न्यायिक सदस्य अर्चना रामासुंदरम है। लोगों को अपने प्रतिनिधित्व को चुनने की अनुमति देता है, भारतीय जनतंत्र देता है। स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली में शामिल नहीं है, ग्राम समिति शामिल नहीं है। लोगों की अधिक आबादी वाले राज्यों को अधिक प्रतिनिधित्व मिलते हैं, भारत में मिलता है। दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत का है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के बारे में सही कथन है, उसकी सत्ता स्वरूप में केवल सिफारिश यानी कि संस्तुति परक है। राज्य सूची में शामिल है, पुलिस शामिल है। लोकतंत्र के पक्ष में अच्छा तर्क नहीं है, लोकतंत्र अन्य लोगों की तुलना में अधिक समृद्धीय कथन गलत दिया गया है। संविधान की आठवीं अनुसूची संविधान के बिरानवे संशोधन अधिनियम दो हज़ार तीन द्वारा यथा अद्यतन में सूचीबद्ध भाषाओं की संख्या बाईस है। सशस्त्र और गोला बारूद रखने और उसके उपयोग से नियंत्रित करने वाला सशस्त्र अधिनियम कब पारित हुआ? उन्नीस सौ उनसठ में सशस्त्र अधिनियम पारित हुआ। भारतीय संसद द्वारा भगोड़ा आर्थिक अपराध अधिनियम पारित किया गया, दो हज़ार अठारह में पारित किया गया। सरकार की एक प्रणाली जिसमें शक्तियाँ केंद्रीय प्राधिकरण और देश के विभिन्न संगठन इकाइयों के भी विभाजित होता है, संघवाद में विभाजित होता है। जम्मू और कश्मीर का संविधान अपनाया गया उन्नीस सौ छप्पन में अपनाया गया। लोकतंत्र के संदर्भ में एक सही अवधारणा जिसे लोकतंत्र ने सफलतापूर्वक समाप्त कर दिया, राजनीतिक असमानता का विचार को समाप्त कर दिया। माता पिता व वरिष्ठ नागरिकों का संरक्षण और कल्याण अधिनियम मेंटेनेंस और welfare of parents and senior citizen act लागू हुआ दो हज़ार सात में।
लोकतंत्र में राजनीतिक और सामाजिक असमानताओं का अध्ययन से पता चलता है लोकतंत्र में असमानताएं मौजूद हैं। वह अधिनियम जिसने ईस्ट इंडिया कंपनी के सिविल सेवा की भर्ती के लिए आधार के रूप में खुली प्रतियोगिता की व्यवस्था लागू की, जिसका अर्थ था कि भारतीय सिविल सेवा सबके लिए खुल गया, अठारह सौ तिरपन का चार्टर अधिनियम के तहत। ग्रेट ब्रिटेन की संसद का वह कानून जो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन की पूरी जांच और मरम्मत करने की ओर लक्षित था, रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर था। किस राजनीतिक पार्टी का चुनाव चिन्ह हाथी है? बहुजन समाज पार्टी का है। वह केंद्र शासित प्रदेश जिसको भारत में आंशिक राज्य का दर्जा दिया गया है, पुडुचेरी को दिया गया है। अपना पक्ष जिसके नाम पर कोई व्यक्ति मनोनीत हुआ उसका प्रति निष्ठा दूसरे पक्ष के प्रति बदले उसे क्या कहा जाता है? दल बदल कहा जाता है। केंद्र सरकार के साथ साथ राज्य सरकार के बारे में सरोकार परिलक्षित होते हैं, समवर्ती सूची में उल्लेखित है। भारत एक किस प्रकार का परिसंघ है जिसमें कुछ राज्यों के पास अन्य राज्यों की तुलना में अधिक शक्तियां हैं? एकजुट रखना। जनता को आंतरिक आंतरिक के साथ साथ बाह्य मामलों के निर्णय के सर्वोच्च अधिकार है। कोई भी बाहरी शक्ति भारत सरकार के आदेश नहीं दे सकता है। यह भारत को बनाता है, सार्वभौम बनाता है। भारत को केंद्र शासित प्रदेश का गठन इसलिए किया गया है क्योंकि वे राज्य बनाने के लिए बहुत छोटे प्रांत हैं। लोकतंत्र को तानाशाही से बेहतर माना जाता है क्योंकि यह लोगों की गरिमा बढ़ाता है। भारत के संविधान के अनुसार पशुधन और पशुपालन का विषय शामिल है राज्य सूची में। भारत के संविधान के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में मंत्रियों की एक परिषद होगा जिसकी संख्या विधानसभा के कुल सदस्यों की संख्या के डैश से अधिक नहीं होगा, दस प्रतिशत से अधिक नहीं होगा। वह भाषा जो भारत की अनुसूचित भाषा नहीं है, राजस्थानी जो है अनुसूचित भाषा नहीं है। राष्ट्रगान का हिंदी संस्करण अपनाया गया था, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को अपनाया गया था। वह देश जिसने सबसे पहले महिलाओं को मतदान का अधिकार दिया था, ऑस्ट्रेलिया ने दिया था। शाह समिति जिसकी अनुशंसा पर अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना किया गया था, सरकारिया समिति द्वारा किया गया था। संघीय देश नहीं है, चीन जो है संघीय देश नहीं है। भारत के पहले राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार थे ब्रजेश मिश्रा थे। भारत में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। एमनेस्टी इंटरनेशनल संबंधित है, मानवाधिकार से संबंधित है। छः से चौदह साल के बच्चों को शिक्षा का मौलिक अधिकार प्रदान करने वाले मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार आरटी अधिनियम को स्वीकृति मिला दो हज़ार नौ में मिला। उन्नीस सौ सड़सठ में भारत के संविधान में राजभाषाओं की सूची में शामिल किया गया था, सिंधी भाषा को शामिल किया गया था। शासक देश की जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, लोकतंत्र में चुने जाते हैं। भारत की राष्ट्रपतीय प्रणाली मौजूद नहीं है, भारत में नहीं है। सरकार की राष्ट्रपति प्रणाली मौजूद नहीं है, भारत में नहीं है। भारत में राष्ट्रपति की शक्तियाँ और कार्य समान है, ब्रिटेन की महारानी के समान है। लोक जनशक्ति पार्टी का अध्यक्ष है रामविलास पासवान थे। वह बैंक जो चुनावी बांड जारी करने के लिए अधिकृत था, भारतीय स्टेट बैंक था। वरीयता क्रम के अनुसार वरीयता क्रम में सबसे उच्च प्रोटोकॉल मिलता है, केंद्रीय कैबिनेट मंत्री को मिलता है। उन्नीस सौ चौंसठ में जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के बाद भारत के कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन थे? गुलजारी लाल नंदा थे। किसी विशेष निर्णय या कानून को रोकने के लिए किसी व्यक्ति या पार्टी के या राष्ट्र के अधिकार को कहा जाता है, वीटो कहा जाता है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य कितने हैं? दस जो है अस्थायी सदस्य हैं।
तो ये जितने भी Polity के सभी प्रश्न थे सारे कंप्लीट हो गए। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा, अगर ना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और जिन लोगों का भी वीडियो हिस्ट्री और जो है बायोलॉजी और साथ में जो है मैंने किसका दिया था, भूगोल का दिया, ज्योग्राफी का दिया था, ये सभी आप लोग जाके SSC MTS 2024 का प्लेलिस्ट कर सकते हैं। और साथ में Static gk का भी प्लेलिस्ट है, इन दोनों को आप लोग खत्म कर लीजिए एग्जाम से पहले। आपको बहुत जो है महत्वपूर्ण इस बार टॉपिक कराए गए हैं, इसलिए आपको ये करना बहुत जरूरी है। और इन सभी का पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। लिंक जो है वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहां पर आपको एसएससी के सभी अपडेट्स फटाफट दिए जाते हैं, साथ में रेलवे के एग्जाम्स के लिए भी दिए जाते हैं, इसलिए जाकर ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। और साथ में वहाँ पर क्यूज भी कराया जाता है, इसलिए ज्वाइन करना आपको टेलीग्राम के लिए जरूरी है। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।